हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका dr. Ajay Verma YouTube channel पर। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे बच्चों में कौन-कौन से antibiotic दिए जाते हैं और कौन सी antibiotic किस काम में आती है, वो सारी जानकारी आपको आगे वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी subscribe कर लीजिए ऐसे ही मेडिसिन एवं हेल्थ से संबंधित वीडियोस देखने के लिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे जेनफ्लॉक्स सिरप की। इस सिरप का पैकिंग कुछ इस तरह से देखने के लिए मिलता है। अगर इसके हम अंदर कंटेंट की बात करें तो ओफ्लॉक्सेसिन 100 एम जी की स्ट्रेंथ में इस सिरप के अंदर होता है। अगर हम इसके यूजेस की बात करें तो स्किन इन्फेक्शन, लंग इन्फेक्शन यानी कि निमोनिया, यूटीआई यानी कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन या फिर टाइफाइड फीवर, इनमें से कोई सी भी कंडीशन अगर बच्चों में हो जाती है तो उस कंडीशन में जेनफ्लॉक्स सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। अगर इसके हम डोज की बात करें तो 10 एम जी से लेकर 20 एम जी तक पर केजी के हिसाब से बच्चों में डोज दिया जाता है। एक दिन में 10 से लेकर 20 एम जी तक पर केजी के हिसाब से डोज दे सकते हैं। अगले सिरप की यहाँ पर हम बात करें तो जिफ़ी 50 सिरप होता है। इस सिरप के अंदर हमें cefixime 50 एम जी की स्ट्रेंथ में देखने के लिए मिलता है। कुछ इस तरह की पैकिंग है जिफ़ी 50 सिरप की। इसके अगर यूजेस की हम बात करें तो स्किन इन्फेक्शन, निमोनिया, SSTI यानी कि skin soft tissue infection, ENT यानी कि ईयर, नोज़ और थ्रोट इन्फेक्शन, यूटीआई यानी कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, इन सभी कंडीशन में जिफ़ी 50 सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। अगर इसके हम डोज की बात करें तो 8 एम जी पर के जी के हिसाब से एक दिन में दे सकते हैं। अगले सिरप की यहाँ पर हम बात करें तो सी ओ टू सिरप कुछ इस तरह की पैकिंग में हमें मिलता है और ये कॉम्बिनेशन वाली antibiotic है। इसके अंदर हमें cefixime 50 एम जी और ओफ्लोक्सेसिन भी 50 एम जी दोनों सॉल्ट इस सिरप के अंदर हमें देखने के लिए मिलते हैं। अगर इसके यूजेस की हम बात करें तो skin infection, pneumonia, S S T I, E N T, U T I, wound infection और टाइफाइड। टाइफाइड फीवर में सबसे ज़्यादा सी ओ टू सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। cefixime और ओफ्लॉक्सेसिन दोनों सॉल्ट होते हैं जो कि काफ़ी अच्छा वर्क करते हैं टाइफाइड फीवर को ठीक करने में। और अगर इसके हम डोज की बात करें तो 5 एम जी पर के जी के हिसाब से एक दिन में इसका डोज जो है दिया जाता है। जो सिरप है वो है monocef o syrup. इस सिरप के अंदर हमें cefpodoxime 50 एम जी की स्ट्रेंथ में मिल जाता है और कुछ इस तरह की, की पैकिंग इस सिरप की होती है। अगर इस सिरप के हम यूजेस की बात करें तो skin infection, pneumonia, S S T I, E N T, U T I और टाइफाइड फीवर, इन सभी कंडीशन में इस सिरप का इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर बच्चे को बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल वायरल फीवर है, तो उस कंडीशन में सबसे ज़्यादा cefpodoxime antibiotic का यूज़ किया जाता है। अगर इसके हम डोज़ की बात करें तो पाँच एम जी पर के जी के हिसाब से एक दिन में दिया जाता है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे ऑगमेंटिन डिओ सिरप की। इस सिरप के अंदर हमें Amoxicillin 200 सौ एम जी और क्लेवुलिक एसिड 22.8 एम जी इस सिरप के अंदर होता है और कुछ इस तरह की पैकिंग हमें देखने के लिए मिलती है। अगर इसके यूजेस की हम बात करें तो skin infection, lung infection, S S T I, E N T और यू टी I काफ़ी अच्छा वर्क करती है। यू टी I यानी कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में Amoxicillin और क्लेवुलिक एसिड जो है काफ़ी अच्छा वर्क करता है। अगर बच्चों में यू टी I की प्रॉब्लम हो गई है या फिर लंग इन्फेक्शन, उस कंडीशन में Amoxicillin syrup का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। अगले सिरप की हम बात करेंगे एजिथ्रल सिरप। इस सिरप के अंदर हमें Azithromycin 200 सौ एम जी की स्ट्रेंथ में मिल जाता है और कुछ इस तरह की पैकिंग हमें देखने के लिए मिलती है। अगर इसके यूजेस की हम बात करें तो skin, lung infection, S S T I, E N T और आर टी I सबसे ज़्यादा इसका उपयोग रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी कि अगर बच्चों में सर्दी जुकाम या फिर खांसी जैसी प्रॉब्लम हो जाती है तो उस कंडीशन में एजिथ्रल सिरप सबसे अच्छा वर्क करती है और काफ़ी अच्छा इसका रिज़ल्ट होता है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन को ठीक करने में। अगर इसके हम डोज़ की बात करें तो टेन एम जी पर डे के हिसाब से इस सिरप का जो डोज़ है वो दिया जा सकता है। आज की वीडियो में बस इतना ही। कोई भी मेडिसिन का यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, तभी किसी सिरप का इस्तेमाल करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और मेडिसिन से संबंधित वीडियोस देखने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।